Hello friends, welcome to my channel High Level Computing. मेरा नाम नटराज है। दोस्तों, आप यहाँ पर ये जो ब्रिज देख रहे हैं ये Bedti river का ब्रिज है। आपने yellapur से सिरसी जाते वक्त या फिर सिरसी से yellapur जाते वक्त आपने इस ब्रिज पर ट्रैवल किया होगा। अगर आप लोग Bedti river के बारे में नहीं जानते हैं तो Bedti river वही रिवर है जो magod waterfall को क्रिएट करती है। आप जो यहाँ पर देख रहे हैं ये इस Bedti river का नया ब्रिज है और इसके साइड में जो वो छोटा वाला ब्रिज आपको दिखाई दे रहा है वो इस Bedti river का ओल्ड ब्रिज है। साइड से देखने पर हमें ये दोनों ब्रिज कुछ इस तरह से दिखाई देते हैं। दोस्तों, आज मैं आपको Bedti river का ब्रिज इसलिए दिखा रहा हूँ कि ये एक बहुत ही इंटरेस्टिंग प्लेस है। बहुत सारे लोग हर रोज़ इस ब्रिज के ऊपर से गुजरते हैं, लेकिन इस ब्रिज के बारे में बहुत सारे लोगों को नहीं पता है। इस ब्रिज के पास कई सारे देखने लायक चीज़ें हैं। ये एक टूरिस्ट प्लेस भी है। अगर आप लोग सिरसी से yellapur रोड में ट्रैवल कर रहे हैं तो आपको इस ब्रिज से देखने पर लेफ्ट साइड में दूर में कुछ छोटी सी इमारत के जैसे दिखाई देती है। दोस्तों, वो एक पंप हाउस है, वहाँ पर कैसे जाया जा सकता है और वहाँ पर जाने के बाद आपको देखने को कौन-कौन सी चीज़ें मिल जाती है, सब आपको हम इस वीडियो में दिखाने वाले हैं। तो आप इस वीडियो के साथ बने रहिएगा। आप यहाँ पर देख सकते हैं इस ब्रिज के पास ही यहाँ पर एक छोटा सा मंदिर है और इस मंदिर में भाग देवता का मूर्ति और एक शिवलिंग और नाग देवता की मूर्ति भी आपको देखने को मिल जाते हैं। चलिए आपको हम थोड़ा नज़दीक से दिखा देते हैं। और इन मूर्तियों को यहाँ पर हर रोज़ पूजा जाता है। बहुत सारे गाड़ी वाले यहाँ पर गाड़ी रोक के इस भगवान का आशीर्वाद लेके यहाँ से जाते हैं। और इस मंदिर के पीछे ही हमें उस पंप हाउस तक जाने वाला रास्ता मिल जाता है। दोस्तों, अगर आप लोग यहाँ पर अकेले जा रहे हैं तो आपको थोड़ा सोच समझ के जाना होगा, क्योंकि यहाँ पर दोपहर के समय में बहुत सारे जंगली जानवर पानी पीने के लिए आते हैं और ये जो रास्ता है जंगल के बिल्कुल बगल में से ही जाता है। मतलब आपको रिवर के साइड साइड में ही पंप हाउस तक जाके पहुंचना होगा। और यहाँ पर आपको बीच-बीच में जंगली जानवरों के आवाज़ें भी सुनाई दे सकते हैं और उनके पैरों के निशाने भी हमें यहाँ पर आसानी से मिल जाते हैं। दोस्तों, Bedti river के इस साइड में बहुत कम ही लोग विजिट करते हैं, इसीलिए आपको यहाँ पर कोई भी देखने को नहीं मिलेगा। ज़्यादा से ज़्यादा लोग इस रिवर के दूसरे साइड में विजिट करते हैं। जिनको भी पंप हाउस देखना है बस वही लोग यहाँ पर आते हैं। दोस्तों, आप यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर कुछ जंगली जानवरों के पैरों के निशानियाँ हैं। शायद ये जंगली बकरियों के पैरों के निशान होंगे। अगर हम यहाँ पर थोड़ा घूम के देखेंगे तो हमें यहाँ पर जंगली भैंसों के पैरों के निशानियाँ या फिर टाइगर के पैरों के निशाने भी हमें आसानी से देखने को मिल सकते हैं, क्योंकि ये जो एरिया है जंगल के बिल्कुल बगल में ही है और इस एरिया में टाइगर्स बहुत पाए जाते हैं।
देखिए दोस्तों, अब हम पंप हाउस के पास पहुंच ही चुके हैं। आप यहाँ पर ये जो देख रहे हैं यही पंप हाउस है। पहले पीने के पानी को यहाँ से yellapur के लोगों तक पहुँचाया जाता था, लेकिन लग रहा है अब ये पूरा ख़राब हो चुका है। आप यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर कई सारे मशीनें बिखरे हुए हैं और इसके पास में भी यहाँ पर एक छोटा सा डैम बनाया गया है। यहाँ पर पानी को रोक के उस पानी को yellapur के लोगों तक सप्लाई किया जाता था। और दोस्तों, यहाँ से देखने पर हमें Bedti river का ब्रिज कुछ इस तरह से दिखाई देता है। दोस्तों, कहा जाता है ये जो Bedti river है हुबली के उनकल लेक में पैदा होती है और magod falls को क्रिएट करके बाद में ये रिवर अंकोला तालुक में बहती है और वहाँ पर इसको गंगावली नाम से जाना जाता है और ये वहीं पर समुद्र में भी मिलती है। दोस्तों, आप यहाँ पर इस जैकवेल के खराब हुए मशीन को भी देख सकते हैं। एक ज़माने में इस मशीन ने कितना काम किया होगा, अब आप लोग देख सकते हैं इसकी हालत। यहाँ पर सब खराब होके ज़मीन पर गिरे हुए हैं। आप लोग इसके ऊपर के साइड को भी देख सकते हैं। और दोस्तों, जहाँ पर भी हम खड़े हुए हैं ये एक बड़ा सा टैंक के जैसा है। यहाँ से नीचे उतरने के लिए भी यहाँ पर सीढ़ी की सुविधा दी गई है। देखिए, आप यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर आपको सीढ़ी भी अच्छी तरह से दिख जाएगी। यहाँ पर इस टैंक को साफ करने के लिए शायद नीचे उतरते होंगे। और देखिए, खिड़की से बाहर देखने पर हमें नज़ारे कुछ इस तरह से दिखाई दे रहे हैं। वहाँ पर दो लोग बैठ के मछली भी पकड़ रहे हैं। हम कुछ ही देर में उस तरफ भी जा रहे हैं। दोस्तों, यहाँ पर ये जो पैरों के निशानियाँ आप लोग देख रहे हैं, ये जो भी जानवर जंगल से पानी पीने के लिए डायरेक्टली नीचे उतरते हैं, ये उनके पैरों के निशान हैं। इस जैकवेल के पास ही घना जंगल स्टार्ट होता है, आप यहाँ पर देख सकते हैं। दोस्तों, नदी के इस साइड में, मतलब जहाँ पर भी हम खड़े हैं, वहाँ पर बहुत कम लोग विजिट करते हैं, लेकिन आप लोग नदी के उस पार में देख सकते हैं, वहाँ पर कई सारे लोग सामान को भी साथ में लेके जा रहे हैं। वो सभी लोग कहाँ पर जा रहे हैं और वहाँ पर क्यों जा रहे हैं, वहाँ पर ऐसी कौन सी चीज़ है, आपको सब हम वहाँ पर जाके दिखाएंगे। देखिए, यहाँ से जूम करने पर हमें वहाँ पर बड़े-बड़े लकड़ियों के ढेर ही दिखाई दे रहे हैं। वहाँ पर उतने सारे लकड़ियाँ क्यों जमा है, हम वहीं पर जाके आपको दिखाते हैं। अब चलिए दोस्तों, अब हम इस नदी के दूसरे साइड में चलते हैं। देखिए, अब हम इस नदी के दूसरे साइड में आ चुके हैं और यहाँ से देखने पर हमें उस साइड का नज़ारा कुछ इस तरह से दिखाई देता है और बीच में बड़े-बड़े सूखे पेड़ भी हमें दिखाई देते हैं। यहाँ पर पानी रुका हुआ है क्योंकि इस Bedti river को यहाँ पर एक छोटा सा डैम बनाया गया है, इसीलिए आप यहाँ पर लकड़ियों के बड़े-बड़े ढेर को भी देख सकते हैं। ये बारिश के सीजन में यहाँ पर आके फंस जाते हैं।
चलिए अब हम आपको थोड़ा इस डैम का भी दर्शन करा देते हैं। दोस्तों, अभी यहाँ पर बारिश स्टार्ट हो चुकी है। देखिए यहाँ पर थोड़ा फिसल सकता है, आप लोग यहाँ पर सोच समझ के जाइएगा। देखिए यहाँ पर इस रिवर के दोनों साइड में बड़े-बड़े चबूतरों को बनाया गया है। हम इसके ऊपर आसानी से चल के जा सकते हैं, लेकिन बारिश के समय में थोड़ा ध्यान रख के जाइएगा। देखिए दोस्तों, आपको जो यहाँ पर दिखाई दे रहा है यही यहाँ का छोटा सा डैम है। दोस्तों, यहाँ पर डैम के बाद का एरिया बहुत ही बड़ा है। यहाँ पर हर कोई आसानी से आके पिकनिक मना सकता है। उतनी अच्छी जगह है यहाँ पर। हर रोज़ यहाँ पर बहुत सारे लोग आते हैं, यहीं पर खाना वाना पका के पानी में खेल के शाम तक घर को पहुँचते हैं। और यहाँ पर मछलियों की तादाद भी बहुत ज़्यादा है, हर किसी को यहाँ पर मछली मिल सकती है, इसीलिए यहाँ पर ज़्यादातर लोग मछली पकड़ के उन्हें पका कर खाने के लिए ही आते हैं। दोस्तों, ये वीडियो आपको कैसा लगा हमें ज़रूर कमेंट करके बताइएगा। अगर आप लोग मेरे चैनल पे नए-नए आए हैं तो मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। दोस्तों, मैं मेरे चैनल पे इसी तरह के नए-नए हिडन प्लेसेस के बारे में वीडियोस बना के अपलोड करता रहता हूं। अगर आप लोगों ने मेरे चैनल को नहीं देखा है तो एक बार विजिट करके देख लीजिएगा। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद। Thanks for watching.